Corona tracking applications Aarogya Setu का इस्तेमाल कैसे करें? Aarogya Setu App के लॉन्च होने के कुछ ही समय में एक करोड़ से अधिक लोगों ने इसे डाउनलोड किया है। सरकार या एप्लीकेशंस लोगों को कोरोना वायरस संक्रमण के खतरे और जोखिम का आकलन करने में मदद करता है। एंड्रॉयड और आईफोन दोनों तरह के स्मार्टफोन पर इसे डाउनलोड किया जा सकता है। यह खास एप्लीकेशन आसपास मौजूद कोरोना पॉजिटिव लोगों के बारे में पता लगाने में मदद करता है। आपके मोबाइल के ब्लूटूथ स्थान और मोबाइल नंबर का उपयोग करके ऐसा किया जाता है। आइए देखते हैं कि Aarogya Setu App का इस्तेमाल कैसे करना है। Aarogya सेतु एप्लीकेशंस एंड्रॉयड और आईओएस दोनों पर उपलब्ध है। इसे Play Store के ज़रिए डाउनलोड किया जा सकता है। अंग्रेजी और हिंदी समेत आरोग्य सेतु एप्लीकेशन ग्यारह भारतीय भाषाओं में उपलब्ध है। इंस्टॉल करने के बाद एप्लीकेशन खोलें और अपनी पसंदीदा भाषा को चुनें। इंफॉर्मेशन पेज को ध्यान से पढ़ें और रजिस्टर नाउ बटन पर टैप करें। ब्लूटूथ की पड़ेगी ज़रूरत। Aarogya Setu App को ब्लूटूथ और जीपीएस डाटा की ज़रूरत पड़ेगी। ऐप को काम करने के लिए इसकी अनुमति दें। आरोग्य सेतु कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग के लिए आपके मोबाइल नंबर, ब्लूटूथ और लोकेशन डाटा का उपयोग करता है और बताता है कि आप कोरोना के जोखिम के दायरे में है या नहीं। आपके फ़ोन को रजिस्टर करें। ऐप तभी काम करता है जब अपने फ़ोन मोबाइल नंबर को रजिस्टर करते हैं और ओटीपी से इसे वेरीफाई करते हैं। एक वैकल्पिक फॉर्म भी आता है जो नाम, उम्र, पेशा और पिछले तीस दिनों के दौरान विदेश यात्रा के बारे में पूछता है। आप इस फॉर्म को स्किप कर सकते हैं। हालाँकि अगर आप ज़रूरत के समय में वॉलंटियर यानी स्वयंसेवक बनने की इच्छा रखते हैं तो आसपास खुद खुद उसके पास खुद को से नामांकित करने का विकल्प है। ऐसे दिखता है खतरा। ऐप हरे और पीले रंग के कोडों में आपके जोखिम के स्तर को दिखाता है। यह भी सुझाव देता है कि आपको क्या करना चाहिए। अगर आपको ग्रीन में दिखाया जाता है तो बताया जाता है कि आप सुरक्षित हैं, तो कोई खतरा नहीं। कोरोना से बचने के लिए आपको सोशल डिस्टेंसिंग को बनाए रख, रखना चाहिए और घर पर रहना चाहिए। पीले रंग की खतरे की घंटी। अगर आपको पीले रंग में दिखाया जाता है तो टैक्स टैक्सेस बताता है कि आपको बहुत जोखिम है, आपको हेल्प नाइन में संपर्क करना चाहिए। आरोग्य सेतु एप्लीकेशंस पर आप सेल्फ असेसमेंट टैक्स फीचर्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। इस फीचर्स का इस्तेमाल करने के लिए ऑप्शन पर क्लिक करें और फिर एक चैट विंडो खोल देगा। इससे यूज़र की सेहत और लक्षणों से जुड़े कुछ सवाल किए जाएँगे। हेल्पलाइन नंबर का भी पता लगा सकते हैं। इसके लिए आपको कोविड नाइन्टीन हेल्थ सेंटर बटन पर क्लिक करना होगा। अपने शहर की लोकेशन तक पहुँचने के लिए स्क्रॉल डाउन करना होगा।